हेलो फ्रेंट्स लाण्फ्री एक्स्पोर्ट इंपोर्ट वीडियो सीरीज के पार्ट मेंटि 13 में आपका स्वागत है है हुआ वीडियो में आपको बताओंगा हाव टू एक्सपोर्ट भाई एर, स्टेप बाई श्टेप प्रॉसेस आयम परेश व्लेंग की international exporting गोर trainer and exporter तो यहां मैं आपको बताता हूँ मैं खुद भी एक exporter हूँ और करता हूँ रखा एर भी में export करता हूँ depending on buyer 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 buy air goods मांगता है तो मैं buy air export कर देता हूँ buyer जो है by c goods मांगता है तो by c export कर देता हूँ तो यहां में बताऊंगा by air में export कैसे करता हूँ देखिए एर करना है बाई सी करना है रोड करना है प्रोसेस जनरली सेम है सबसे पहले क्या होता है order confirm होता है कि बायर को जो है 100 boxes mango चाहिए कितने box चाहिए 100 boxes जो है mango चाहिए order confirm करता है और advanced payment दे देता है अब क्या करना है सबसे पहले मुझे goods को procure करना है मैं आपको बता दू कोई भी प्रोड़क का order जो है बाई एर आ सकता है से नहीं fruit vegetable का आता है imitation jewelry का आता है जुतों का भी order बाई एर आ सकता है इसमें क्या होता है एक Efx Lexus को पड़ता है फोड़ी यह तूब खर्चा लगता है व बायर देता है तो बायर को जलदी है बायर को इमर्संसी है तो बायर जो है कोई भी goods आपसे बायर मंगवाए गा तो यहां बाई इसी quality के समझो मेरा मेरको export करना है अमेरिका के अंदर तो अमेरिका की quality के जो है mango चाहिए उसका जो size है कि बायर ने जो भी मांगा है कि एक box के अंदर six piece या 12 piece या eight piece जो भी बायर ने मांगा है उससे आप से मुझे pack करवाना है तो supplier जो है मैं बोलूँगा उससे आप से क्या कर पैक करेगा और जो है मुझे boxes की delivery देगा और यहां भी सबसे important चीजे planning कि मुझे अमेरिका mango export करना है समझो मैं अमदाबाद में हूँ या मुंबई में हूँ या कॉलकता में हूँ अमदाबाद से नियोक का direct flight है या connecting flight है connecting flight है तो कितना time ले रहा है और उसका pricing क्या होता है ज जो है कौनसी flight में बेजना है और कौनसी flight में space availability मिल रहा है वो भी हमें देखना पड़ेगा यह practical चीज है और मैं आपको पता दुबाई air में अभी हम बात करें 100 boxes की वरना क्या होता है बाई air export करना उसका pallet आता है 1200 kg का चौदा सो किलो का ऐसा बाई air के अंदर pallet आता तो प पुरा pallet book करते हो तो pricing थोड़ा कम होगा तो यहां पर air export में क्या करना है CHE को contact करना है उससे negotiation करना है और अच्छे pricing लेना यह क्या है airport to airport का dealing रहेगा यहां पर तो यहां पर CHE जो है हमें जो है जित्रे भी box है उसका booking लेके देगा और उसका pricing देगा और flight का schedule भी बताएगा कि यह flight available है यह flight available है इतना time लेगी इतना time लेगी इतना price है पुरा CHE हमको बताता है तो हमें क्या करना है जो भी flight हमको feasible होती है कि यह flight में हम बेज सकते है बायर को भी आप एक बार confirm कर सकते हो कि यह जो flight है इसमें हम बेज रहे तो बायर बोलेगा okay उसके बाद आपको flight का booking ले लेना है और यहां से cargo का process शरू करना तो supplier जो है उसके पांस से mango purchase करना है और export में उसका कोई process होता है water process हो गया या उसका कोई treatment होता है तो सारा treatment करना है treatment करके उसको फिर एरपोर्ट बेजना है और general को imitation jewelry export करना उसका कोई treatment आता नहीं है जो manufacturer या supplier उसे purchase करो उसको अच्छ हो CH को देना है CH shipping bill file करेगा और airport के अंदर जो है air cargo complex होता है वहां पर हमारा cargo जाएगा और वो cargo custom clean होगा और जो flight हमने book किया है उसके अंदर वो cargo चला जाएगा और हमारा cargo export हो जाएगा तो export import में बहुती simple process है by air export करना चाते हो तो भी यहां पर simple process है by sea export करना चाते हो तो भी simple process है by road export करना चाते हो तो भी simple process है आप export कर सकते हो इसमें कोई problem नहीं है मैं आपको बताओ मेरा imitation jewelry वगरे का regular export का काम रहता है तो यह तो बहुत simple है कि एक perishable cargo में थोड़ा बहुत भी देखना पड़ता है खराबना हो जैसा imitation jewelry वगरे है तो वो तो बहुत simple क्या करना है purchase करना ह उसका अच्छी तरह से packing करना है और packing में क्या करना है अच्छा pack करना है और box के उपर importer का पुरा नाम number address एक्सपोर्टर का पुरा नाम number address जो है लिख के यहां से airport बेज देना है और कई बार तो क्या होता है DHL FedEx में भी आप commercial cargo बेज सकते है उसमें क्या होगा parcel जो है DHL FedEx ल करना पड़ेगा और आपने CPTS CIP यूज़ किया तो बायर जो है import duty वगरे बरेगा आपको बरना नहीं पड़ेगा बात कर दो जनरली door to door भी यहां पे बहुत चारा booking रहता है कि इसमें क्या होता है कि आप हैंडी क्राफ की product बना रहे हो और individual buyer अमरीका में मिल गया तो वो क्य करेगा मेरे घर तक का pricing मुझे दे दीजिए आप जितना बोलो मैं पे करने के लिए ready हूँ तो आपको क्या करना calculate करके door to door pricing भी आपके buyer को दे सकते हो तो export import करना बहुत ही simple है right knowledge और proper mentor के guidance से आप भी export import business कर सकते हो thank you for watching this video क्या आप step by step practically export import सिखना चाते हो then join advanced level export import practical training everything about export import जिसके अंदर 100% export import सिखाने का guarantee है with lifetime support to register call now let's go global together thank you कर दोग्ट कर सबस्टराब बढ़स्स कर दो ही डाद्सक्राबस्सक्नाबस्स कर दो से जाजिक दो जढ़स्सक्द्स झाल झाल